नेताओं की हवा लग गई है Bihar Police को।
हम्म।
बयान बहुत आते हैं, घोषणाएँ बहुत होती हैं, उपलब्धि नाम मात्र की होती है। शोले फ़िल्म में एक डायलॉग था कि घोड़ा घास से दोस्ती कर लेगा तो खाएगा क्या? तो वही यहाँ लागू है Police विभाग पर। तकनीकी की बात बहुत होती है Bihar में इन दिनों, मगर इस तकनीकी का सहारा Bihar Police नहीं लेती है।
हम्म।
अभी महाराष्ट्र ने इस मामले में एक उदाहरण पेश किया है। अभी सिर्फ़ सांगली ज़िले में, एक छोटा सा ज़िला है महाराष्ट्र का, वहाँ 200 लोगों को फ़ोन उनके लौटाए गए, जो इसी तरह से झपटे गए थे, चोरी हुए थे, वो लौटाए गए उनको।
हम्म। हम्म।
Bihar Police चाहे तो Bihar Police भी वो अपना सकती है, मगर यहाँ तो आपस में फाइटिंग करने से और घोड़ा और घास की दोस्ती निभाने से अगर छुट्टी मिले तब ये काम हो। चार सौ तिरपन mobile झपटा गया, छीना गया राह चलते लोगों से या चोरी हुआ। मगर एक और अनोखी बात है कि Bihar में mobile की चोरी नहीं होती, mobile झपटा भी नहीं जाता, छीना भी नहीं जाता। यहाँ mobile लोगों का गुम हो जाता है, भुला जाता है, आप चलते हुए पॉकेट से गिर गया, कहीं छूट गया, ये Police ऐसा कहती है।
हम्म। गिर गया।
तो फ़ायदा ये कि उनका रिकॉर्ड साफ है कि अपराध नहीं हुआ।
इससे Police को क्या फ़ायदा होता है कि अगर हम्म, अगर ये अगर
Bihar में भी अच्छे अफसर हैं, विनय तिवारी एक जो अभी वो सुशांत सिंह वाले केस में जिनका बड़ा नाम हुआ था, तो वो भोजपुर में अभी एसपी थे कुछ दिन पहले, तो वहाँ उन्होंने ये अभियान चलाया और उसी के थ्रू ट्रैक करके mobile और बहुत सारे चोरी के mobile, झपट मारी के mobile पकड़े और लोगों को लौटाया।
हम्म। हम्म। हम्म।
मगर वो मॉडल अगर Bihar Police हेडक्वार्टर के थ्रू लागू करे पूरे Bihar में, तो mobile चोरी तो एकदम समाप्त हो जाएगा Bihar में, मगर Police चाहती नहीं है ऐसा।
हम्म। नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं, मैं हूँ राजमोहन तिवारी। राजनीतिक परिस्थितियों पर लगातार हम चर्चा करते रहते हैं, लेकिन जनहित के मुद्दों पर भी सवाल उठने चाहिए। अगर प्रशासन की गलती है तो उसे भी लोगों तक पहुंचाना चाहिए और जनहित की बातों पर अगर चर्चा हो तो शायद प्रशासन के कान भी खड़े हों। देखिए, अभी के हालात में लगातार छीना झपटी की खबरें तो हम हमेशा देखते रहते हैं, सुनने में भी आता है कि फ़ोन पर बात कर रहे थे, एक मोटरसाइकिल वाला आता है, फ़ोन झपट कर लेकर चला जाता है। कहीं पर खड़े हैं, फ़ोन चोरी कर लिया गया, कहीं रखे हैं, कोई उठा कर लेकर चला गया। यानी कि अभी माहौल जो है वो mobile Phone को लेकर वो काफ़ी ज़्यादा छीना झपटी का बना हुआ है, चाहे कहीं भी हो, किसी भी राज्य की बात करिए, किसी भी जिले की बात करिए। Bihar में स्थिति और ज़्यादा बिगड़ते नजर आती है, क्योंकि यहाँ पर प्रशासनिक अधिकारी भी इसको ज़्यादा तवज्जो नहीं देते हैं, लेकिन वहीं दूसरे राज्यों में अब इसको लेकर खूब ज़्यादा काम भी किया जा रहा है। इसी पर बात करेंगे, हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार प्रवीण बागी हैं। ज़्यादा तवज्जो नहीं दिया जाता है, कितने लाख का भी फ़ोन हो या कितने सौ का भी फ़ोन हो, फ़ोन फ़ोन होता है, हर कोई मेहनत करके खरीदता है, उससे अपनी ज़रूरतों को पूरा करता है और आज के समय में बहुत ज़रूरतमंद भी है। लेकिन जिस प्रकार की छीना झपटी बढ़ी है, जिस प्रकार की लूटमार मची हुई है, खासकर Bihar में, और उसके बाद प्रशासनिक उदासीनता, लोगों को आप कैसे देखते हैं कि उनका क्या रिएक्शन इस पर है?
इसमें देखिए Police की उदासीनता है, Police की और थोड़ा लोगों की भी लापरवाही है, क्योंकि mobile तो आजकल हर हाथ में है, कई लोग तो दो दो तीन तीन mobile रखते हैं, तो ये एक ज़रूरत बन चुकी है, क्योंकि वो सिर्फ mobile बात करने का माध्यम अब नहीं है।
हम्म।
अब mobile आपके समझिए कि हाथ में एक मिनी कंप्यूटर है, बैंक का भी काम उससे आप ले रहे हैं, दूसरी तमाम तरह की सुविधाएं उसमें दे दी गई हैं, तो माने मल्टीपर्पस काम अब आ रहा है mobile.
हम्म। हम्म।
तो इसलिए ये अब एक जीवन का हिस्सा हो गई है, सबके पास ये mobile ज़रूरी हो गया है। मगर दुर्भाग्य से Police को जो सक्रियता दिखानी चाहिए कि mobile छीनने की घटनाओं में जिस तरह से गंभीरता होनी चाहिए, वो गंभीरता नहीं है। तो mobile छीनने के किसी भी मामले में Police गंभीर नहीं है। Bihar Police तो अजीब तरह से काम करती है, इसका एक निराला अंदाज है और नेताओं की हवा लग गई है Bihar Police को।
हम्म। हम्म।
बयान बहुत आते हैं, घोषणाएं बहुत होती हैं, उपलब्धि नाम मात्र की होती है। तो वजह क्या है? तो एक बड़े Police अधिकारी ने कहा कि देखिए, शोले फिल्म में एक डायलॉग था कि घोड़ा घास से दोस्ती कर लेगा तो खाएगा क्या, तो वही यहाँ लागू है Police विभाग पर कि अगर अपराधियों को पकड़ लेगी Police तो फिर कैसे दोस्ती निभेगी और दोस्ती क्यों होती है वो आप समझ रहे हैं।
हम्म।
तो यही हालत है। और mobile चोरों को पकड़ना तो सबसे आसान काम है, इसमें आपको भाग दौड़ कहीं करनी ही नहीं है, परिश्रम करना ही नहीं है, तकनीकी का कमाल है। जैसे तकनीकी की बात बहुत होती है Bihar में इन दिनों, मगर इस तकनीकी का सहारा Bihar Police नहीं लेती है।
हम्म।
अभी महाराष्ट्र ने इस मामले में एक उदाहरण पेश किया है। महाराष्ट्र में जो आ, Police के मुखिया वहाँ बने हैं अभी, तो वो थोड़े तेज़ तर्रार हैं, तो उन्होंने क्या किया कि I M E I number होता है, हर mobile का एक I M E I number होता है, यूनि मतलब यूनिक नंबर वो होता है, और उसके आधार पर आप उसको ट्रैक कर सकते हैं mobile को कि अभी वो mobile कहाँ है, कौन सा सिम काम कर रहा है, अगर उसमें सिम बदलेंगे तो वो भी पता चल जाएगा।
हम्म। नंबर। हम्म।
तो जै और हर mobile में ये फैसिलिटी है, तो जैसे mobile चोरी की सूचना मिली Police को, तुरंत उसको उन्होंने एक website बनाया है, उस पर वो नंबर डाल देते हैं, E M I E I number जो है, I M E I number.
हम्म।
वो डाल दिया। अब और उसको ब्लॉक कर देते हैं। तो ब्लॉक कर देते हैं तो जैसे उसमें सिम बदला जाएगा, Police हेडक्वार्टर को अलार्म मिल जाएगा कि ये mobile में सिम बदला गया है और लोकेशन इसका ये है, तो तुरंत वहाँ Police जाके उसको पकड़ लेती है।
हम्म।
अभी सिर्फ सांगली ज़िले में, एक छोटा सा ज़िला है महाराष्ट्र का, वहाँ 200 लोगों को फ़ोन उनके लौटाए गए, जो इसी तरह से झपटे गए थे, चोरी हुए थे, वो लौटाए गए उनको।
हम्म। हम्म।
और भी ज़िलों में ऐसे ही अभियान चल रहा है। और वहाँ Police मुख्यालय ने सर्कुलर जारी कर दिया है कि कोई भी ऐसे mobile हों जो छीने गए हों, चोरी हुए हों, उनका नंबर उसमें वेबसाइट में डालिए, वो I M E I number, तो वो अनिवार्य कर दिया गया है। उसके नतीजा ये है कि अब चोरी धंधा छोड़ रहे हैं, mobile चोरी वाला काम छोड़ छोड़ रहे हैं।
हम्म।
जैसे बैंकों में भी ये सिस्टम है, बैंकों में भी एक साइट बना हुआ है जिसमें जो डिफ़ॉल्टर होते हैं, लोन लेके जो नहीं चुकाते हैं, उनका नाम डाल दिया जाता है। जैसे आप किसी बैंक के पास लोन लेने जाएंगे, वो तुरंत उसमें चेक करेगा और आपका नाम अगर उस लिस्ट में है तो आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगा। तो वही टेक्निक यहाँ भी काम करती है। और Bihar Police चाहे तो Bihar Police भी वो अपना सकती है, मगर यहाँ तो आपस में फाइटिंग करने से और घोड़ा और घास की दोस्ती निभाने से अगर छुट्टी मिले तब ये काम हो। अब देखिए, ये प्रभात खबर अखबार हमारे हाथ में है, इसमें एक रिपोर्ट छपी है कि सिर्फ जनवरी महीने में चार सौ तिरपन mobile पटना में, पटना शहर में, ज़िले में भी नहीं, पटना शहर में चार सौ तिरपन mobile झपटा गया, छीना गया राह चलते लोगों से या चोरी हुआ।
हम्म। पटना में, पटना में, हम्म। हम्म।
मगर एक और अनोखी बात है कि Bihar में mobile की चोरी नहीं होती, mobile झपटा भी नहीं जाता, छीना भी नहीं जाता। यहाँ mobile लोगों का गुम हो जाता है, भुला जाता है, आप चलते हुए पॉकेट से गिर गया, कहीं छूट गया।
हम्म। गिर गया,
ये Police ऐसा कहती है। अगर आपका mobile कहीं चोरी हो गया या किसी ने छीन लिया राह चलते, आप थाना में एफआईआर लिखाने जाएंगे तो कहेगा कि नहीं लिखिए कि गिर गया, गुम हो गया, और वही लोग लिख के देते हैं, मरता क्या ना करता, नहीं तो एफआईआर लेगा नहीं, और एफआईआर लेगा नहीं तो फिर आपको दूसरा सिम नहीं मिलेगा।
गुम, हम्म। हम्म।
तो इसलिए लोग जो कहता है थाने में जो बताया जाता है वैसा लिख के दे देते हैं। तो इसलिए अगर रिपोर्ट देखिएगा तो रिपोर्ट उनका साफ सुथरा है, क्योंकि उसमें चोरी की रिपोर्ट ही नहीं है, mobile चोरी हुई नहीं, गुम हो गई है mobile.
गुम होने लगा।
तो फायदा ये कि उनका रिकॉर्ड साफ है कि अपराध नहीं हुआ।
ऐसे Police को क्या फायदा होता है कि अगर हम्म, अगर ये, अगर एफआईआर में हम ये लिख कर दें, जैसे भी दें कि नहीं भैया मेरा फोन झपटा गया है, इस इलाके से झपटा गया है, तो Police के सामने चुनौती होगी क्या?
हाँ। हम्म हम्म हम्म। उनके रिकॉर्ड में आएगा ना कि अपराधी सक्रिय हैं, इतने mobile झपटे गए, जैसे रिकॉर्ड में आया कि इतने मर्डर हो गए, अगर ज़्यादा मर्डर हुआ तो हो हल्ला होने लगता है, अधिकारी भी दौड़ धूप करने लगते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो उसी तरह इसको कम करके दिखाने के लिए ये किया जाता है कि इसका मतलब कि उनके एरिया में mobile चोर नहीं है, झपटमार नहीं है।
हम्म।
तो अब तो झपटमारी का धंधा ज़्यादा हो रहा है।
मतलब कि जो एफआईआर देने जाएगा उसी के ऊपर ये लग जाएगा कि तुम ही लापरवाही हो, लापरवाह हो, इसलिए तुम्हारे हाथ से mobile गुम हो गया।
गिरा दिए, गुम हो गया, बिल्कुल यही है।
हम्म।
और Bihar में भी अच्छे अफसर हैं, विनय तिवारी एक जो अभी वो सुशांत सिंह वाले केस में जिनका बड़ा नाम हुआ था, तो वो भोजपुर में अभी एसपी थे कुछ दिन पहले, तो वहाँ उन्होंने ये अभियान चलाया और उसी के थ्रू ट्रैक करके mobile और बहुत सारे चोरी के mobile, झपट मारी के mobile पकड़े और लोगों को लौटाया।
हम्म। हम्म। हम्म।
मगर वो मॉडल अगर Bihar Police हेडक्वार्टर के थ्रू लागू करे पूरे Bihar में, तो mobile चोरी तो एकदम समाप्त हो जाएगा Bihar में। मगर Police चाहती नहीं है ऐसा।
हम्म। सवाल यह है कि क्यों,
वही घोड़ा और घास वाली दोस्ती। तो ये तो
या फिर यह भी माना जाए कि एक तो ये है कि Police एक घोड़ा और घास वाली दोस्ती है, साथ में Bihar में एक शराबबंदी का अलग है, तो उस पर भी Police थोड़ा ज़्यादा दौड़ भाग करती है, तो लोड ज़्यादा है या करना नहीं चाहते हैं।
लोड भी है, इससे इनकार नहीं किया जा सकता कि Police के पास वर्कलोड है, मगर वर्कलोड क्यों है?
हम्म।
क्योंकि आप निकम्मे हैं, आपको काम करने का तरीका नहीं आता, आप क्राइम को कैसे कंट्रोल किया जाए ये नहीं जानते हैं, इसलिए लोड आप पर बढ़ रहा है, घटनाएं हो रही हैं, क्राइम बढ़ रहे हैं।
हम्म।
अगर आप देख लीजिए कि कोई किसी थाने में एक ईमानदार और कड़क थानेदार पहुंच जाए तो क्राइम रेट एकदम गिर जाता है।
हम्म।
किसी ज़िले में एक बहुत कर्मठ होनहार एसपी अगर पहुंच जाए कप्तान बन के, तो वहाँ क्राइम रेट एकदम कम हो जाता है। पटना उदाहरण है, कई ऐसे यहाँ आईपीएस जो बने यहाँ के सिटी एसपी और एसएसपी, क्राइम रेट पटना का एकदम घट गया।
हम्म।
मगर वैसे अधिकारियों को जनता तो खूब सराहती है, पसंद करती है, मगर राजनेता नहीं पसंद करते, उनके ऊपर के अधिकारी भी पसंद नहीं करते, क्योंकि उनकी शिकायतें होने लगती हैं बड़े-बड़े गृहों के द्वारा, फिर उसमें धन का खेल होता है और उनका तबादला करा दिया जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये इस वजह से Police पर लोड बढ़ रहा है अपराधियों का। बीच में जब कोर्ट फटकार लगाती है, ज़्यादा कहीं आंदोलन हो जाता है, तब थोड़ी सक्रियता Police को दिख, दिखानी पड़ती है लाचारी में। तो ये स्थिति है। अब देखिए दिन दहाड़े कैसे झपटमारी हो रही है, छीन हो रहा है, और यह Police पर भी ये गाज गिरने लगी है।
हम्म।
अब वो भी सुरक्षित नहीं है। अभी मैं पढ़ रहा था किसी अखबार में खबर थी कि सचिवालय के सामने दो दिन पहले एक Police अधिकारी का mobile वैसे ही झपट के भाग गया।
एक के घर में चोरी भी हो गया, ये भी खबर थी।
चोरी हो रही है, जजों के घर में चोरी हो जा रही है, बड़े-बड़े अफसरों के घर में चोरी हो जा रही है, कि कई आईपीएस अफसर का रिवाल्वर चोर चोरा ले गया।
हम्म। नेताओं के घर में भी हो रही है। हम्म।
तो खैर वो लोग अपना सामान तो खोज लेते हैं, पकड़ लेते हैं चोर को भी, मगर आम आदमी ठोकर खाता रहता है।
हम्म। आम आदमी के साथ आखिर ये बर्ताव हो क्यों हो जाता है? क्योंकि आम आदमी ही वोट करता है, आम आदमी के लिए ही नौकर साहब बैठे हैं, उन्हीं की सुरक्षा के लिए ये Police वाले, सब कुछ आम आदमी के हित के लिए है। लेकिन जब बात आती है उनके काम को लेकर तो सबसे पहले इग्नोर उन्हीं को किया जाता है।
इसीलिए कि ये एक पूरा इसके पीछे अर्थशास्त्र है और वो अर्थशास्त्र संचालित होता है बड़े गिरोहों से।
हम्म।
उसमें नेता भी मिले होते हैं, वाइट कॉलर सफ़ेद पोस्ट जिनको कहा जाता है वो भी मिले होते हैं, बड़े गैंगस्टर उसमें शामिल होते हैं, बड़े बड़े अधिकारी शामिल होते हैं।
हम्म।
तो ये सब लोग मिल करके ये पूरा खेल ऑपरेट करते हैं और उसमें आम आदमी फंस के पिसता रहता है, उसको सूझता नहीं है विकल्प कि क्या किया जाए।
हम्म।
अब जैसे जो ईमानदार अधिकारी हैं वो इसमें घुटते रहते हैं, उनका दम घुटता है तो वो भड़ास कहीं निकलती है निकलती है तो उनको काम नहीं करने दिया जाता है तो वो बेचारे कुंठित हो जाते हैं।
हम्म।
तो ये स्थिति हो गई, बहुत स्थिति भयावह है।
हम्म।
और Police में सुधार की बातें बहुत हो रही हैं, कोर्ट से लेकर के और निचला स्तर तक, मगर ज़मीनी हकीकत कुछ और है। ज़मीन पर वो लागू नहीं हो रही है, सिर्फ वो घोषणाएं हो रही हैं।
हम्म।
Police को आधु अब तो तकनीक इतना उन्नत हो गया है कि उसके सहारे आप थाने में बैठे बैठे कंट्रोल कर सकते हैं क्राइम, मगर नहीं कर रहे हैं।
हम्म।
अब सीसीटीवी लगा हुआ है तो पता कीजिए तो शहर में आधे से ज़्यादा सीसीटीवी ख़राब हैं, उसमें काम ही नहीं कर रहा है वो, कोई देखने वाला नहीं है। जैसे अभी 112 नंबर एक लॉन्च किया गया कि 10 मिनट में Police आपके पास पहुंच जाएगी, हाँ कहीं भी, और हर जगह तैनात रहेगी।
हम्म। कहीं भी। हम्म। कहीं भी।
फिर क्यों इतना क्राइम बढ़ रहा है, क्यों इतनी झपटमारी हो रही है?
हम्म।
अगर Police तैनात है तो एक भी एनकाउंटर क्यों नहीं हुआ? किसी भागते हुए अपराधी के पीछे खदेड़ के क्यों नहीं उसको मारा, क्यों नहीं पकड़ा? तो ये तो नहीं हो रहा है। तो इसका मतलब कि सारी चीज़ें घोषणा भर हैं, दिखावे के लिए हैं, ज़मीनी हकीकत बिल्कुल इसके उलट है।
कुछ और। तो देखिए, हम लोग बातचीत Bihar को लेकर ही ज़्यादा फोकस कर रहे थे, लेकिन देखिए जब आपके राज्य में हालात बद से बदतर हों, चीज़ें नहीं सुधर रही हो, तो दूसरे राज्य से भी कंपेयर करना चाहिए। कहीं और अच्छी चीज़ें हो रही हैं तो उसे अपने यहाँ भी लागू करवा सकते हैं, या फिर उस पर बात तो करना ही चाहिए। और देखिए, फ़ोन का झपट्टा मारना कोई नई कहानी नहीं है, बहुत पुरानी है, लेकिन अब जो इस मामले में शिकायतें हैं वो लगातार बढ़ रही हैं। Police के केस डायरी में आपको ये चीज़ें नहीं मिलेंगी, क्योंकि वहाँ पर पहले से ही तय कर लिया जाता है कि रिपोर्ट में क्या लिखना है, कैसे बनाना है, और उसी आधार पर काम होता है। लेकिन देखिए, पिछले एक माह में सड़सठ लाख फ़ोन, जो सड़सठ लाख के फ़ोन झपटे गए, और ये कहानी चल रही है। जैसे सर ने बताया भी कि पटना शहर में केवल चार सौ तिरपन फ़ोन जनवरी महीने में झपट लिए गए। तो सोचिए कि क्या हो रहा है। और ये कोई, ये ऐसा नहीं है कि रात में राह चलते हो जाएगा, ये दिन में भी हो रहा है। कहीं भी आप फ़ोन पर बात कर रहे हैं, रास्ते में अचानक से कोई आया, फ़ोन झपट कर लेकर चला गया। तो ऐसे में फ़ोन से बात करना तो बंद नहीं कर सकते हैं, ज़रूरत है तो बात करेंगे। फ़ोन भी आज के समय में हर किसी के लिए ज़रूरत है तो वो रखेगा ही, लेकिन ऐसे में जो अधिकारी हैं, जो Police है, उनका क्या कर्तव्य है, उनका क्या जिम्मेदारी है, ये सोचने की ज़रूरत है। राजनीतिक बातें हमेशा हम करते हैं, चर्चा उस पर भी होती है, लेकिन जनहित के मुद्दे पर भी बातचीत होनी ज़रूरी है। अगर कोई ऐसा लगता है कि गलत हो रहा है तो उस पर बात होनी चाहिए, उसमें सुधार की ज़रूरत है तो अधिकारियों को भी इस पर ज़रूरत से ज़रूरत जल्द से जल्द कदम उठाने की ज़रूरत है। बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।